और भी बाकी क्वेश्चन है, लेकिन इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। आप जैसे मान लो तेरह का सेकेंड ही बनाना है, आप सिंपल यहाँ पे, यार मैं सी के जगह पे सिक्सटी रख लेता हूँ और डी के जगह पे थर्टी रख लेता हूँ, क्या दिक्कत है? और यहाँ पे रखता हूँ एल एच एस लेता हूँ, यही चेक करना है इसमें भी, cos C प्लस में cos D, तो cos सिक्सटी और प्लस में cos थर्टी, तो cos सिक्सटी का वैल्यू वन बाई टू और cos थर्टी का वैल्यू रूट तीन बट्टा दो, यहाँ एलसीएम ले लो दो, वन प्लस रूट थ्री, ठीक है। अच्छा आर एच एस लो इसका, आर एच एस में क्या है, cos C plus D, तो यहाँ देखो cos C के जगह पे क्या रखोगे, सिक्सटी और डी के जगह पे थर्टी, तो यहाँ से पहले प्लस कर लेंगे ना, तो cos नाइन्टी, cos नाइन्टी का वैल्यू क्या होता है, जीरो, तो यहाँ देख लो R H S L H S बराबर नहीं ना है, यानी कि cos C plus cos D not equal to cos C plus D, तो बाकी दोनों तो बन ही जाएगा ना, इसी टाइप का है, सिंपल है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए।